Hello friends, welcome to my channel Happyfit. तो आज हम बनाएँगे अंकुरित मूंग, जिसे अक्सर लोग गलत तरीके से बनाते हैं और खाते हैं, जिससे उसके सारे न्यूट्रिएंट्स ख़त्म हो जाते हैं। तो यहाँ मैंने एक कटोरी साबुत मूंग लिए हैं, जिनको एक गिलास पानी डालकर ओवरनाइट सोक करके रख दिया है। अब मॉर्निंग में हम पानी को स्ट्रेन कर लेंगे। यहाँ मेरे पास sprouts मेकर है तो मैं इसमें बना रही हूँ। आप कॉटन के कपड़े में बांधकर भी बना सकते हैं। इसके दोनों बॉक्सेस में आधा आधा मूंग फैला देंगे और इस रेड कैप से थोड़ा दूर रखेंगे। इसे लगाते टाइम दोनों कैप्स को आमने सामने रखना है। अब हम मूंग को अंकुरित करने के लिए 24 घंटे के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे। 24 घंटे के बाद मूंग अच्छे से अंकुरित हो गए हैं। अब हम एक कढ़ाई में पानी डालेंगे और अंकुरित मूंग को स्टीम करेंगे। इन्हें हमें डायरेक्ट नहीं खाना चाहिए क्योंकि raw sprouts easily digest नहीं होते और पेट में दर्द भी कर सकते हैं। बीच-बीच में हम इनको चला देंगे। जैसे ही मूंग थोड़े से सॉफ्ट हो जाएं, हम गैस को बंद कर देंगे। अब sprouts को सर्व करते टाइम बारीक कटा हुआ टमाटर और प्याज डालेंगे। फिर थोड़ा सा ब्लैक पेपर, रॉक सॉल्ट और एक चम्मच नींबू का रस मिलाएंगे। हमारे sprouts खाने के लिए बिल्कुल रेडी हैं।